दोस्तों नमस्कार, इलेक्ट्रिकल एंड मोर चैनल में मैं Sandeep chouhan आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि खाना बनाना गैस चूल्हे पे सस्ता रहता है कि इंडक्शन चूल्हे पे। तो यहाँ पे हमने एक तरफ इंडक्शन चूल्हा लिया है और दूसरी तरफ गैस चूल्हा ले लिया है। इसके द्वारा हम एक्सपेरिमेंट करेंगे और पता लगाएंगे कि खाना बनाना इंडक्शन चूल्हे पे सस्ता रहता है या फिर गैस चूल्हे पे। तो फ्रेंड्स इस वीडियो पर आप बने रहिए और यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ ही इसका बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह के टेक्निकल और यूजफुल वीडियो आपको टाइम पर मिलते रहें। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। यहाँ पर हमने एक तरफ इंडक्शन चूल्हा लिया है और दूसरी तरफ गैस चूल्हा लिया है। सबसे पहले हम गैस सिलेंडर का वजन कर लेते हैं। अभी हमने गैस सिलेंडर से रेगुलेटर को हटा लिया है और गैस सिलेंडर को इस वेइंग स्केल पर रख कर देखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी जो गैस सिलेंडर है उसका वज़न है 25.45 यानी 25.45 केजी इस गैस सिलेंडर का वज़न है। अब हमने फिर से गैस सिलेंडर के अंदर रेगुलेटर को लगा लिया है। अब हम gas stove के ऊपर पानी को उबालेंगे और चेक करेंगे कि पानी उबालने में कितना समय लगता है और पानी के द्वारा कितनी गैस का कंजप्शन होता है, कितनी गैस की खपत होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक एक लीटर की बोतल है। तो यहाँ पर हमने दो लीटर पानी ले लिया है। इस पानी को हम कुकर के अंदर डालेंगे। यहाँ पर हमने बर्तन जो लिया है वह इंडक्शन पे भी काम करता है और दूसरा यह गैस पे भी काम करता है। आप देख सकते हैं इस बर्तन का जो तलवा है वो चपटा है, तो ये इंडक्शन पे अच्छी तरीके से काम करेगा। उसके साथ ही यह गैस पे भी अच्छी तरीके से काम करता है। अब हमने इस कुकर के अंदर पानी को डाल दिया है और पानी को डालने के बाद हम गैस को चालू कर देंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक स्टोव वॉच भी ली है, इस स्टोव वॉच को भी चालू कर देंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पानी को उबलने के लिए रख दिया है, स्टोव वॉच भी हमने चालू कर दी है। और कुकर के अंदर हम यह चेक करेंगे कि एक सीटी आने में कितना समय लगेगा और एक सीटी आने के बाद हम वापस से गैस सिलेंडर का वज़न करेंगे और चेक करेंगे कि कितना गैस कंजप्शन हुआ है। दोस्तों यहाँ पर मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है क्योंकि पानी उबलने में बहुत समय लगने वाला है, इसलिए हम इसको थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुकर ने एक सीटी लगा ली है। इसका मतलब है कि हमारा पानी उबल गया है और पानी उबलने में 17.38 मिनट लगे हैं। अब हम फिर से गैस सिलेंडर का वजन करेंगे और पता करेंगे कि पानी उबलने में कितनी गैस की खपत हुई है।
अभी जो गैस सिलेंडर का वज़न है वह है पच्चीस पॉइंट चालीस के जी। अब हम कैलकुलेट कर लेते हैं कि पानी को गर्म करने के अंदर कितनी गैस की खपत हुई है और कितना पैसा लगा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी गर्म करने से पहले सिलेंडर का वज़न 25.45 किलो था और पानी गर्म करने के बाद सिलेंडर का वज़न 25.40 किलो रह गया। यानी पानी को गर्म करने में गैस की जो खपत हुई है वह लगभग 50 ग्राम हुई है। जैसा कि आप सबको पता ही है, घरेलू गैस की जो कीमत है वह सत्तर रुपये पर केजी के हिसाब से है, मतलब एक किलो गैस की कीमत सत्तर रुपये है। तो यहाँ पर हमने जो पानी गर्म किया है उस पानी को गर्म करने में लगभग साढ़े तीन रुपये की गैस लगी है। अब यही सेम एक्सपेरिमेंट हम इंडक्शन चूल्हे के साथ भी करेंगे। इंडक्शन चूल्हे पर भी हम पानी को उबालेंगे और उबालने के बाद देखेंगे कि दो लीटर पानी को उबालने में कितनी बिजली की खपत होती है। तो यहाँ पर हमने इंडक्शन चूल्हा ले लिया है। इंडक्शन चूल्हे के पास में आप देख सकते हैं एक एक्सटेंशन बोर्ड है। इस एक्सटेंशन बोर्ड में किलोवाट मीटर लगा हुआ है। इससे हमें पता चलेगा कि इंडक्शन द्वारा यदि हम पानी को गर्म करेंगे तो बिजली की कितनी खपत होगी। तो यहाँ पर हमने पानी को उबालने के लिए इंडक्शन पर कुकर को रख दिया है। इस कुकर के अंदर भी हम दो लीटर पानी डाल देंगे। अब इसके अंदर भी हमने पानी डाल दिया है। यहाँ पर भी हम स्टॉप वॉच रख देंगे और उसके साथ ही इंडक्शन को भी चालू कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इंडक्शन को ऑन कर लिया है, उसके साथ ही स्टॉप वॉच को भी ऑन कर लिया है। इससे हमें पता चलेगा कि पानी गर्म होने में कितना समय लगने वाला है। यहाँ पर भी हम वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देंगे ताकि आपका ज़्यादा समय वेस्ट ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडक्शन पे पानी को उबालने में लगभग 27 मिनट का समय लगा है। जब हमने गैस चूल्हे पे पानी को उबाला था तो लगभग 17 मिनट का समय लगा था और वहीं इंडक्शन पे जब पानी को उबाला है तो यहाँ पर 27 मिनट का समय लगा है। पानी को गर्म करने का समय इस बात पे भी डिपेंड करता है कि इंडक्शन कितने वाट का है। यदि इंडक्शन कम वाट का होगा तो पानी को गर्म करने में ज़्यादा समय लगेगा और इंडक्शन ज़्यादा वाट का होगा तो पानी कम समय में भी गर्म हो जाएगा। तो अब हम देख लेते हैं कि पानी को इंडक्शन पर गर्म करने में बिजली की कितनी खपत हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 0.3 के डब्ल्यू एच दिखा रहा है, यानी इंडक्शन पर यदि हम पानी को गर्म करते हैं तो 0.3 यूनिट की खपत होती है।
और गवर्नमेंट द्वारा एक यूनिट का सात रुपये लिया जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी को गर्म करने में टोटल खर्चा टू पॉइंट वन रुपीज़ आता है। तो अब हम देख लेते हैं कि इंडक्शन पे और गैस पे यदि हम पानी को गर्म करते हैं तो कितने रुपए की बचत होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब पानी को गैस चूल्हे पे गर्म किया जाता है तो साढ़े तीन रुपये लगते हैं और पानी को यदि इंडक्शन पे गर्म किया जाता है तो टू पॉइंट वन रुपीज़ लगता है। इसका मतलब यह है कि इंडक्शन चूल्हा गैस चूल्हे से ज़्यादा सस्ता है। जैसा कि दोस्तों गैस के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं तो गैस पे खाना बनाना इंडक्शन चूल्हे से बहुत ज़्यादा महंगा है। यहाँ पर मैंने आपको प्रूफ करके भी बता दिया है कि गैस पे खाना बनाना किस तरीके से बहुत ज़्यादा महंगा पड़ता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडक्शन पे खाना बनाना बहुत ज़्यादा सस्ता है। उसके साथ ही दोनों केस के अंदर हमने समय भी काउंट किया था, तो समय का दोस्तों ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। यदि आप गैस की स्टोव को ज़्यादा देर चलाएंगे तो वहाँ पर खाना जल्दी पक जाएगा, कम पर रखेंगे तो खाना लेट पक। उसी तरीके से यदि हम ज़्यादा रेटिंग का इंडक्शन लेंगे तो इंडक्शन पर भी खाना जल्दी पक जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि इंडक्शन चूल्हे पे खाना बनाना गैस चूल्हे से किस तरीके से सस्ता पड़ता है। तो फ्रेंड्स, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, इस वीडियो को लाइक जरूर करें। थैंक यू दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।